एक English officer चो डिस्टिंग जगा पर सवर कर रहा था वहाँ की local language सिखने के लिए उसे एक लटकी दी जाती है जो उसके साथ intimate होगी और उसे language सिखाएगी प्रॉल्म दब आई जब उसे उससे प्यार हो गया Hello friends, आज मैं आपको The Sleeping Dictionary यह Hollywood romantic movie explain करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है हमारी story स्टार्ट होती 1936 में उस वक्त इंगलंड बर बहुत सारे देशों पर राज था अगर किसी को भी government job करना था तो उनकी education के लिए उन दिन डेवलब नहीं थी यहां के बहुत सारे लोगों को उसकी language भिनी आती है जान जब पहुचा तो जिसे उसकी language आती है उसे वेलकम करने के लिए आया हुआ था जान को फिर हो उसके officer के पास लेकर आता है जान के officer का नाम है Henry और Henry बहुत सारे सालों से यहां रह रह रहा है Henry उसे बुच्छता है कि तुम्हारे पास इतने सारे option थे तुम यही क्यों आया है जान ने कहा कि मेरे father ने यही serve किया था इन लोगों को education देना चाहते थे अपने father की vision वो खुद complete करना चाहता है Henry उसे कहता है कि success हो नहीं पाएगा यहां के लोग बहुत ही अलग है इने education द लेते जान ड्रिंग नहीं करता पर यह उन लोगों का disrespect होगा तो इसी वज़े से जान को drink करना पड़ता है यह drink एक बहुत ही beautiful लड़ की लेकर आई थी इसका नाम है सलीमा जो हमारी और एक main character है जान में उसे देखा और उसे बहुत अच्छी लगी थी उन्होंने बहुत सार ड्रिंग किया वो इसके बास सलीमा अपने friends के साथ नाच रही थी सब लोग फिर request करते जान भी उन्हें कुछ perform करकर दिखा है वो एक boring सी poem सुनाता है जो लोगों को पसंद ने आए फिर उसे पिक अप करने के लिए जो आदमी आया था उसे के साथ उसने dance किया सब लोग इस जौन को कुछ भी समझने आता तो उसे समझाता है यहां की local language समझना बहुत important है और यही सिखने के लिए सलीमा तुमे help करेगी तुम उसके साथ intimate होगे और यही best way है language सीखने का क्योंकि बहुत सारी century से चलता आ रहा है जौन को यह सब बहुत ही गलत लगता है वो सलीमा को ज इनकी एरिया के बॉर्डर में कुछ चैनीज लोग घुसकर आये थे और इनकी उनके साथ fight हुई है लोकल लोगों ने चैनीज लोग को तो मार डाला पर अब बॉर्डर थे कि उन चैनीज लोग के सर तोड़ कर ले आये जाए जोन ने काम बिलनसाय को देता है और बिलनसाय मंकी के हेड लाये थे जोन ने पहचान भी नहीं पाया तो सब लोग उस पर बहुत अस्ते है जोन यहां न्यू है और उसे कोई भी सिरेसली लेता नहीं उसे इसके बार में कुछ करना पड़ेगा वो जब घर पर आया तो जोन के शेफ ने एक लड़का लाया हुआ था उसे से गुस्ये में सलीमा को भी फायर कर दिया उसलीमां भी गुस्ये में बार निकल जैफ जॉन को समझाता है कि अगर सलीमां घर पड़कर चली के लोग समझेंगे कि वह बहुत ही अगली है उसका मज़ा Report बैजे गया जोन भी सिर ऌबे सब्प्ज़ के फिर पीठे सांधिया क कुछ काम के लिए Henry के घर पर आया हुआ था यही पर उसके वाइफ एजी से मिलता है एजी उसे पुछती है सलीमा के प्रोफेशन को स्लीपिंग डिशनरी कहा जाता है एजी को इसके बारे में पता था यहां की ट्रेडिशन है तो उसने उसे एक्सेप्ट कर लिया था रात में जॉन और सलीमा एक ही रूम में अलग अलग बेड़ पर सोएं सलीमा जॉन से पुछती है कि अगर तुम किसी और के साथ इंटीमेट नहीं होते तो जब तुम्हारी शादी होगी तो तुम्हें कोई भी वो कुछ बच्चों को बढ़ा रहा था और बेलेंसाय को इसमें कोई भी पॉइंट नजर नहीं आता जॉन उसे गहता है कि मैंने सुना कि तुम अंडर वाटर बहुत टाइम तक रह सकते हो तो उसके चैंपियन हो बेलेंसाय कहता है कि हाँ तो जॉन उसके साथ अब और यहां के लोगों को ऑक्सीजन सिलेंडर के बारे में कुछ भी पता नहीं तो सब लोग उसे डर जाते हैं जॉन ने बेलेंसाय को हराय तो उसके सारी बाते मानने लग जाते हैं आज राज सलीमा जॉन को चिल्डरन के बूग से पढ़ा रही थी जो लोरी सलीमा गा रही जॉन के फादर जब वो छोटा था तो यही उसे सुनाया करते थे सलीमा कहती है कि मेरे फादर भी यही मुझे सुनाते थे वो जब 4 साल की थी तभी उनकी डेथ हो गई थी यही लैंगवे सिखते सिखते हैं उसे हाथ नेक इन सारे बोड़ी और्गंस के बारे में सिखा रह ही थी जॉन कहता है मेरे बेट पर ही सो जाओ सलीमा उसे कहती है कि हमारे ट्रेडिशन है दो लोग पास रात तक एक साथ उठें तो उन दोनों की एंगेजमेंट हो जाती है तो मेरे साथ एंगेजमेंट नहीं चाहते हैं अगली रात हेंडरी ने जॉन को अपनी घरबर बु कहती है यहाँ पर बहुत ही अजीब से ट्रेडिशन हुआ करते थे कोई न्यू आविजर आया तो लाइंवेज सिखने के लिए उसे लटकी दी जाती थी सिसिल को पता नहीं था कि आज भी यही ट्रेडिशन चल रही है सिसिल वंडर करती है कि उन दोनों में या कोई भी फि संरत लगती है जौन घर पर आयो और सलीमा को गले लगा लेता है अगली दिन जौन और सिसिल एक सासे हैं सिसिल को सारे लोगों के बारे में और भी जानना था वो रिसर्च करू रहा थी तो इस自 충 Kate के लिए जौन उसbé सारी जगा दिखा रहा था वो सब लोगों की फोटॉ भी ले रही थी वो सलीमा के सामने आई वो उसकी फोटो ले सलीमा को अच्छा नहीं लगता वो जॉन से कहती है कि इसे मना करो पर जॉन कुछ भी बोल नहीं पाया अचानक से रिवर के पास फ्लोट होते हुए कुछ लोग आया एक डेंजरेस बिमारी की वज़े से उनकी एजुकेटर है वो यह बहुत ही अच्छी लड़की है और तुम उसके साथ खुश रहोगे तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए जॉन को बहुत ही अजीब लगा वो कुछ रिस्पॉंस दे नहीं रहा था तो आजी कहती है जल्दी से इसके लिए हा कहतो वह अन्ना तु उससे कहती है तुम भी बाकियों की तरह ही हो जॉन उसे पूशता है क्या मेरे साथ कुछ अलग नहीं था क्या हमारी रिलेशन्शिप कुछ भी अलग नहीं सलिमा कहती कि नहीं मैं सिर्फ तुमारे साथ इंटिमेट होती हूँ जॉन समझ गया कि उस पर वो गुश्सा है जॉन साही ने उसे देख लिया था तो जॉन को बचा लेता है ये दोनों फिर उस आदमी का पीछा करते हैं उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोग वहाँ पर सिल्वर की माइनिंग कर रहे थे जॉन समझ गया कि इस बिमारी की बीचे यहीं लोग होंगे वो जब वापस आय तो सलीमा भी विमार पढ़ चुकी थी जॉन ने इस पर सोजा तो रियलाइस करता है कि सलीमा ने राइस खाया था जो लोग माइनिंग कर रहे थे उन्होंने आदिवासी लोग को राइस दिया अगर सब लोग मर जाएंगे तो उनकी माइनिंग के बारे में किसी को भी पता नी चलेगा यही राइस सलीमा ने भी खाया था पर इस लोग पोईजन है तो उसे कुछ भी नहीं होगा पर जो लोग हमेशा से इसे खाते आ रहे उनकी डेथ हो जाती है अब यहां के जो लोकल लोग थे यह बहुत ही डेंजरस है अगर उन्हें इसके बारे में पता चलेग तो सारे लोग को मार डालेंगे बोलन साय जोन से भुशता है कि क्या मुझे इन्हें सब कुछ सच बता देना चाहिए जो उन लोगों ने किया वो बहुत ही गलत था इसवजे से जोन भी उन्हें मारने के ओर्डर दे देता है जोन ने रेलाइस किया कि सलीमा भी मार थी तो उसके लिए बहुत ही वरीट था उसके बिना जी नहीं सकता उसे सब बात कहे देता है उसने उसे मैरेज के लिए प्रपोस किया सलीमा कहती है हमें कोई भी अलाउड नहीं करेगा यह बहुत ही हार्ड होगा जोन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है लोग हमें समझ लेंगे जो इसा बात एजी ने सुनी एजी ने उसे कहा कि सलीमा तुम्हारी पास थी अब तुम आगे बढ़ो हेंड्री उसे एक ओफर देता है कहता है तुम अब फिर से इंगलंड जाओगे वाबर शादी करोगे और फिर अगर तुम्हें लगा तो फिर से वापस आ सकते हो पर अगर त उन मायनर्ज को मारने के लिए मैं हमेशा के लिए तुम्हें जेल में डाल दूँगा इसी के पैललल में सलीमा को भी ब्लैकमेल किया जाता है अगर उसने जॉन को जाने नहीं तो बोलंसाय को लोग मार डालेंगे बोलंसाय के फादर सलीमा को रिक्वेस्ट करते है सलीमा मान नहीं तो इन दोनों को जेल में डाल दिया जाएगा सलीमा जॉन को जेल में नहीं देखना जाती तो कहती है कि अब मैं इससे कभी भी नहीं मिलोंगी सलीमा ने भी जॉन को जाने के लिए कहा इसके बाद हम देखते हैं कि डारेकली एक साल बीच चुका था जॉन की सिसिल के सा शादी हो चुकी है इनकी वेडिंग नाइट पर सिसिल जॉन से भूशती है या तुम्हारी कोई स्लिपिंग ब्यूटी थी जॉन उसे सच कहता है पर सिसिल को इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता जॉन ने उसे खुद प्रपोस किया था अब एक साल हो चुका था तो जॉन ने फिर्जे डिसाइड किया कि हो उसी जगा पर जाएगा वहाँ अने वर इन्हें वेलकम किया जाता है अब वहाँ के सारे बच्चों को जॉन पढ़ाने वाला था सब लोग जॉन को वेलकम करते हैं रात में इन्हें मुवी दिखाय जाती है पर इन सब लोगों में जॉन से इप सलीमा को धून रहा था ये बात सेसिल ने नोटिस किये वो जॉन के साथ रात में इंटिमेट होना चाहती थी पर इस थौट को शेक नहीं कर पाती उसे कहती है मुझे तुमारे और सलीमा के बारे में सब कुछ पता है उसके अब शादी हो चुकी है उसे एक बेटा है वो अपनी लाइफ में खुश है सिसल भी चाहती थी जॉन उसके साथ खुश रहे जॉन उसे अशूर करता है कि उसके साथ खुश है अगले दिन जॉन अपने ओल्ड घर को देखने के लिए गया वहाँ पर एक और ओफिसर है उसकी और कोई स्लिपिंग डिशनरी इस ओफिसर का नाम था नेविल जॉन ने नोटिस किया कि नेविल ने अपने स्लिपिंग डिशनरी को बहुत मारा है जॉन को इस बात पर बहुत गुसा है उसने नेविल को धमकी दी कि अगर तुमने फेसे उसके साथ ऐसा किया उसे मारा तो राद में तुम्हारा प्राइवेट पार्ट काट देगी सिसिल और जॉन जब से यहाँ है तो एजी उनका उब्जर्वेशन कर रही थी उसे लगता है कि सिसिल और जॉन के बीच में उनकी रिलेशनशिप उतनी अच्छी नहीं यह सब वो जब बात कर रही थी तब ही जॉन ने यह सब सुन लिया वो अंदर आकर सिसिल को किस कर लेता है उसने एजी को जाने के लिए कहा एक दिन जॉन जब रिवर के बास था तो उसने सलीमा उसके बेटे को देखा सलीमा का बेटा वाइट है इसका मतलब है वो उसका ही बेटा है उसे बहुत ही शौग लगा अब वो सलीमा से मिलना चाता था अपने शेफ से बात करता है या हमारी मीटिंग अरेंज करवाओ शेफ ने ओरेड़्िस सलीमा से बात की थी वे सलीमा जौन से कुछ भी बात नहीं करना चाती है एक जगा अबर जूट बोलकर सलीमा को बुलवाय जाता है जौन सलीमा से कहता है कि वो मेरा बेटा है मुझे उसे मिलना चाहिए सलिमा कहती है अगर लोगों ने हमें एक साथ देख लिया तो हमें मार डालेंगे जॉन कहता है कि प्लीज मुझे थोड़े टाइम मिलने दो वो अपने बेटे से मिला उसके फादर उसे जो लोरी सुनाते थे यही लोरी अपने बेटे को उसने सुनाई अगली दिन अपने बेटे के लिए वो एक टॉय बना रहा था इस बात को लेकर उसने जॉन को कन्फरंट किया तो उससे सब को समझ में आ गया एजी कहती है मेरे हस्बंड हेंडरी की पे एक स्लीबिंग डिशनोरी थी मैं डरती थी कि उसके पास फिर से वापस चला जाएगा इसी वज़े से उसके साथ ही मैं 30 साल रही यही चीज में मेरी बेटी के साथ नहीं होने दूंगी उसे सलीमा के साथ कुछ भी रिलेशनशिप नहीं रखने के लिए वाण करती है जॉन इस बात को सिरेसली लेता नहीं वो अब सलीमा और अपने बेटे के साथ टाइम स्पैंट करने लग गया था यह बात जब बोलन साय को पता चली तो बहुत ही जेलस हो जाता है एक रात उसे मारने के लिए उसके घर पर पहुश गया जॉन की निन खुल गई थी तो बच जाता है अब यह इंसिडन बहुत ही सीरियस है हिन्री कहता है अब हमें बोलन साय को मारना पड़ेगा सलीमा तुमारी पास थी तुम्हें उसे जाने देना चाहिए था जॉन कहता है कि अगर तुम्हारी ऐसे ही और कोई रॉटर होती तो क्या तुम उसे जाने देते हैं हिन्री ने कहा यही सही होता यह बोलते होए वो सलीमा को देख रहा था इसका मतलब है सलीमा हिन्री की बेटी है हेंडरी अपनी वाइफ की वज़े से सलीमा को कभे भी अपना नहीं पाया अब नेकसिन में बोलंसाय को पकड़ कर ले आ जाता है हेंडरी के कहने पर हेंडरी के फोर्स में जॉन को बोलंसाय को डेट की सजा दिनी पड़ी वो अगले दिन बोलंसाय को हैंक करने वाले थे पर बोलंसाय नहीं एक बाद जॉन की जान बचाई थी रात में जाकर उसे छुड़ा लेता है कहता है यहां से दूर भाग जाओ रात में सलीमा भी उसे मिलने के लिए जॉन कहता है अगर हमें एक साथ रहना है तो यहां से हमें भाग जाना पड़ेगा उन्होंने भागने के लिए एक डेट डिसाइड की हेंडरी जॉन पर इस बात से बहुत गुसा था जॉन को सबख सिखाने के लिए एजी सलीमा को नेवील के पास जाने के लिए के लिए अगर सलीमा ने ऐसा नहीं किया तो उसे जेल में डाल देगी अब आज रात ये दोनों भागने वाले थे पर इससे पहले ही शाम में सिसिल जॉन से बात करती है कहती कि मैं प्रेगनन्ट हू वो आज बहुत ही खुश थी और जॉन बहुत ही ज़ादा कन्फ्यूस्ट हो गया कि अब उसे क्या करना चाहिए रात में जब सलीमा और नेवील अकेले थे तो नेवील सलीमा को जबरदस्ती करने लग गया सलीमा ने नेवील को बहुत मारा फाइनली वहाँ के शेव की मदद से वो नेवील को मार डालती है अगर वो ऐसा नहीं करती तो नेवील उसे बहुत मारता और कभी भी जाने नहीं देता इसी के पैललल में जॉन अब एक लेटर लिख रहा था सिसिल की वज़े से वो उसके साथ नहीं जा सकता पर यह सब बात सिसिल को पता चल गई यह लेटर वो पड़ती है उसे वो बात करती है उसने कहा यह मेरी मदर डरती थी इसी वज़े से वो हमेशा मेरे फादर के साथ रही वो दोनों कभी भी पूरी तरीके से खुश नहीं रह पाए मैं देख सकती हूँ कि मैं तुमारी फर्स चोइस नहीं तुम मुझे अभी भी उतनी प्रायोरिटी नहीं देते सलीमा हमेशा के लिए तुमारी फर्स लव है तुम्हें उसके पास ही जाना चाहिए मैं किसी ऐसे आदमी के साथ नहीं रहना चाहती है जो पूरी तरीके से मुझसे प्यार नहीं करता सिजिल होफ फूल थी कि उसे भी और कोई मिल जाएका वो जॉन को जाने देती है घर पर जो भी सब चल रहा था इस वज़े से ओ लेट हो गया सलीमा को लगा कि आज रात भी जॉन नहीं आया वो बहुत ही हार ब्रोकन हो गई जॉन उनकी जगा पर लेट पोचता है पर सलीमा को ढून नहीं बाता जॉन का शेफ फ्रेंड जॉन के लिए सलीमा पर नज़र रख रहा था वो कहता है सलीमा अभी भी यही है सलीमा ने निविल को मार दिया तो उसके मर्डर के लिए हेंडरी सलीमा को ढून रहा था वो उसे ढून तो लेता है पर जाते जाते अपनी गन उसने सलीमा को दे दी वो उसकी बेटी है और कभी भी उसके लिए बुरा नहीं चाहता सलीमा भी उसे गले लगा लेती है उसे हमेशा से पता था कि हेंडरी उसके फादर है हेंडरी जब घर पर आय तो एजी उस पर बहुत ही गुसा थी कहती है कि तुम कुछ भी करने नहीं वाले हेंडरी कहता है मैं मेरी बेटीयों के लिए हमेशा सही बात चाहता हूँ वो इस सारी बात को दबा देगा यहाँ में पता चलता है कि नेविल अभी भी जिन्दा है वो सिर्फ इंजोर हो गया था अब एजी बहुत ही गुसा थी तो उसने जाकर नेविल को और डर दी जाओ और सलीमा और जौन को मार डालो जौन ने हर जगा पर सलीमा को ढूंडा पर फाइनली उसे ढूंडी लेता है यह दोनों एई दुसरे को मिलकर बहुत ही खुश थे तब ही नेविल उनके पास आ गया उसके पास गंध थी उसने जौन को हटकड़य पहना दी वो सलीमा के साथ जबरदस्ती करने लग गया तब ही अचानक से कुछ आदिवासी लोग वहावर पहुश गये यह वही लोग हैं जिनको मरने से जौन ने बचाया था उन्होंने नेविल को मार कर इन दोनों को बचा लिया सलीमा जौन से कहती है अगर तुम मेरे साथ रहे तो तुम कभी भी वापस नहीं जापाओगे तुम्हें यही इन जंगलों में रहना पड़ेगा जौन कहता है मैं मेरी फैमिली के साथ हूँ मुझे किसी भी चीज़ की जरूरत नहीं यह तीनों एक साथ बहुत ही खुश थे इसे मुमेंट पर यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको एकस्प्लेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीज़ेगा वे बहुत सारी मुवी लेकर आध रहते हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीज़े और बेल नुटिवेशन आइकोन दावने मत भूलेगा हम फिर से में लेंगे और एक निमुई के साथ दबते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे